हेलो फ्रेंट्स वेलकम अगेन तू माय यूट्यूब चैनल तो आज हम करने जारा है तोरॉइड और यह most important topic आसे start होने जारा है तोरॉइड का जैसे हमने solenoid करी ती solenoid में क्या होता है solenoid तो simple होती है हम ऐसे ऐसे curl करते हैं जैसे हमने spring देखी थी ऐसे spring, ऐसे solenoid, लेकिन जब solenoid को हम round कर देते हैं, जैसे हमारी rubber होती है, वैसे solenoid को हम round कर देते हैं, तो वो क्या बन जाती है, toroid, ठीक है, तो when a wire is rounded over a circular core, the arrangement is called toroid, यहाँ पर circular core यानि की कोई medium भी हो सकता है, और यह vacuum भी हो सकता है, आपने क्या करना है, एक spring लेनी है, और spring इंको क्या कर देना, rubber की shape में गोल घुमा देना है, तो वो क्या बन जाएगी, toroid हमारी बन जाएगी, ठीक है, तो बहुत ही simple है हमारी toroid, और इसके important, important formula भी करेंगे, और हम क्या करेंगे, इसकी magnetic field find करेंगे, कि toroid के अंदर क्या होगी, toroid के बाहर क्या होगी, और toroid की इस region म क्या होगी, तो most important है, हमने कुछ नहीं करना होता, जब wire को wound किया जाता है, over circular core, जब देखे, simple अगर इस pen के rotate हम करें, इसके उपर spring लगाएं, तो यह क्या कहलाएगी, solenoid, जैसी यहाँ पर आपको spring दिख रही है, यह क्या है, solenoid है, लेकिन जब इस spring को round गुमा देंगे, तो यह क्या बन जाती है, toroid बन जाती है, hope आपको समझ आया होगा, अगर आपको समझ आया तो please like, share and subscribe, for more videos, thank you.